Hello everyone, welcome to my channel Rose Petals cooking classes. मैं Sonal Mittal आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। I hope हमेशा की तरह हम सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही tasty receipe लेकर आई हूँ। शिमला मिर्च की रेसिपी है ये, और इसको मैंने ग्रेवी के साथ बनाया है। ये बहुत ही लेस ऑयल में मैंने वेजिटेबल बनाया है। आप देख सकते हैं, दिखने में तो ये बहुत खूबसूरत है, खाने में रियली बहुत tasty है ये। आज मैं आपके लिए इतनी tasty receipe लेकर आई हूँ कि आप एक ही सब्ज़ी से पूरा डिनर कर सकते हैं, पूरा लंच ले सकते हैं। ये इतनी यमी है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो I am sure आप इसको हमेशा शिमला मिर्च आप ऐसे ही बनाने वाले हैं। बहुत ही tasty receipe है, बहुत दिखने में माउथ वाटरिंग है, ये बहुत tasty है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएगी आपको ये। चलिए इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। ये मैंने 5 शिमला मिर्च ली हैं, जिनको कि मैंने अच्छे से धो लिया है और इनको मैंने पोंछ लिया है बहुत अच्छे से। इसके ऊपर से हमें इसका सीड रिमूव करना है। जो इसका कैप है उसको हम निकालेंगे और इसको हम ऐसे साइड से <coughs> दबा देंगे जिससे कि ये खाली हो जाएगा। अगर आपकी शिमला मिर्च में सीड्स हैं तो आप उसको भी रिमूव कर दीजिएगा। देखिए मैंने कैप हटाया और थोड़ा सा इसको जगह कर दी है जिससे कि प्रॉपर होल हमारा बनके रेडी हो जाएगा। एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में 2 टीस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल को हम गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा इसमें हम अपनी शिमला मिर्च को प्लेस कर देंगे। शिमला मिर्च को बस हल्का सा हमें सौटे करना है। शिमला मिर्च को हमें पलट पलट के चारों तरफ से सौटे करना है जिससे कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और इसका कच्चापन निकल जाए। शिमला मिर्च बहुत ही जल्दी हमारी पक जाती है, बट बहुत ज़्यादा पकी अच्छी नहीं लगती है, इसलिए हमें इसको हल्का सा ही रोस्ट करना है बस। तो हम इसको चारों तरफ से चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। बहुत जल्दी ये सौटे हो जाती है। ये रेसिपी बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली है। आपके घर में कोई आ जाए, आप फटाफट ऐसी यमी रेसिपी बनाकर उनको खिला सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारी शिमला मिर्च चारों तरफ से अच्छे से सौटे हो रही हैं। बस इसको आपने बीच बीच में पलटते रहना है। हमारी शिमला मिर्च बहुत अच्छे से सौटे हो जाएंगी। अब इसको हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं।
अब एक कढ़ाई में हम 1 टीस्पून ऑयल डालेंगे। इसमें हम 1 टीस्पून सौंफ ऐड करेंगे, 1 टीस्पून जीरा ऐड करेंगे। सौंफ से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। 1 टीस्पून चॉप्ड जिंजर ऐड करेंगे हम। 2 टीस्पून ग्रीन चिली ऐड करेंगे। अब इन सबको हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। अब इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसको भी हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। ये मैंने 5 बॉइल्ड आलू लिए हैं जिनको कि मैंने मैश कर लिया है, वो इसके अंदर हम ऐड करेंगे। आलूओं को हम ऐसे मैश करते जाएंगे जिससे कि कोई भी आलू बड़ा नहीं रहे। हाफ कप इसमें बॉइल्ड पीस ऐड करेंगे। इनको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसाले में। अब इसमें स्पाइसेस जाएंगे कुछ हमारे। 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। 2 टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। 1 टीस्पून हम इसमें अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। अब इसमें हम 1 टीस्पून सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से, जिससे कि हमारा एक परफेक्ट मिक्सचर रेडी हो जाए। आप स्पाइसेस को अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको तीखा पसंद है तो थोड़ा सा स्पाइसेस इसमें ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और इसको हम ऐसे प्रेस करते करते ही मैश करते जाएंगे, जिससे कि हमारा जो मिक्सचर है वो एक स्मूथ पेस्ट बन के रेडी हो जाएगा। क्योंकि बड़े बड़े टुकड़े हमारे स्टफिंग में अच्छे नहीं रहते हैं, इसलिए हम इसको मैश करते जाएंगे। Handful of green coriander leaves add करेंगे हम इसमें और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा मिक्सचर बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, बहुत अच्छे से हमारा मिक्सचर भुन चुका है।
इसको 2-3 मिनट्स हमें ऐसे ही सौटे करना है जिससे कि सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये सारा मिक्सचर हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। मिक्सचर हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम स्पून की हेल्प से इसको हम अपनी शिमला मिर्च को इसमें स्टफ़ करेंगे। आप देखेंगे बहुत अच्छा सा ये हमारा एक मैशी स्टफिंग रेडी हो चुका है। इसको आप हाथ से अंदर दबाते हुए पूरा इसको बहुत अच्छे से हम स्टफ़ कर देंगे अपनी कैप्सिकम को। ऐसे ही हम सारी कैप्सिकम अपनी फिल कर लेंगे। पूरा हम इसको अच्छे से फिल करते जाएंगे अंदर तक। ये देखिए हमारी सारी कैप्सिकम फिल हो चुकी हैं। अब हम इसकी ग्रेवी रेडी करते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में 1 टीस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल को हम गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा इसमें 1 टीस्पून जीरा ऐड करेंगे। जीरा को क्रैकल होने देंगे। जैसे ही जीरा क्रैकल हो जाएगा, ये 5 टोमेटो की प्यूरी है जिसमें मैंने एक हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा डालकर पीस लिया है। अब हम इसमें इसको सौटे करेंगे ऑयल में अपने। अब इसमें हम कुछ स्पाइसेस डालेंगे। 1 टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, 1 teaspoon red chilli powder add करेंगे, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे जिससे कि बहुत ही सुंदर कलर आएगा हमारी ग्रेवी का। 1 टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे, 1 टीस्पून अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और हम सारे मसालों को अपने टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ऑयल हमारा सेपरेट नहीं हो जाता है। इसको हम अपनी ग्रेवी को चलाते रहेंगे जिससे कि सारे स्पाइसेस हमारे इवनली मिक्स होते जाएं। अब इसमें 1 टीस्पून हम दही ऐड करेंगे जिससे कि हमारी ग्रेवी का टेक्सचर और टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। इसको भी हम प्रॉपरली अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें अपनी ग्रेवी को स्लो आंच पर ही भूनना है जिससे कि ग्रेवी बहुत अच्छे से हमारी पक जाए। अब इसमें हम 1 टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं because हमारी शिमला मिर्च की स्टफिंग में भी सॉल्ट है। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये हमारी ग्रेवी अच्छे से भुन चुकी है। अब हम जो हमारी शिमला मिर्च स्टफ़ करी हुई है वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको हल्का सा हम सौटे करेंगे। इसको हल्का हल्का ही सौटे करना है because हमारी स्टफिंग नहीं तो इसमें से बाहर आ जाएगी। अब इसको हम स्लो आंच पर ढककर पकने के लिए 5 मिनट्स के लिए रख देंगे। आफ्टर 5 मिनट्स हम ढक्कन को हटाएंगे और देखेंगे कि हमारी ग्रेवी बहुत अच्छे से खदक रही है। और इसको शिमला मिर्च को हम हल्के हाथों से पलट लेंगे। बहुत ही सॉफ्टली आपने इसको हैंडल करना है, अदरवाइज़ हमारा जो स्टफिंग है वो बाहर आ जाएगा। और जो हमारी ग्रेवी है उसको हम अपनी शिमला मिर्च में ऐसे पोर करते जाएंगे जिससे कि सारा फ्लेवर हमारी ग्रेवी का हमारी शिमला मिर्च के अंदर भी आ जाए। आप देख सकते हैं दिखने में बहुत ही यमी लग रही है। फ्रेंड्स, आप इसको ट्राई करिएगा, ये खाने में बहुत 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 tasty है। यस, इसको हम ऐसे पलटते रहेंगे और स्पून की हेल्प से हम अपनी ग्रेवी इसके ऊपर पोर करते रहेंगे जिससे कि सारा जो फ्लेवर है वो आ जाएगा। अब हम इसको 5 मिनट के लिए ढककर पकने के लिए और रख देंगे। अब हम अपना शिमला मिर्च को चेक करते हैं। हम देख सकते हैं हमारी शिमला मिर्च की ग्रेवी रिड्यूस हो गई है। आप देख सकते हैं बहुत ही यमी लग रही है ये, बहुत अच्छे से ग्रेवी एब्जॉर्ब हो चुकी है इसके अंदर। इसको हम अच्छे से एक बार और पलट लेंगे चारों तरफ से। अब इसमें हम थोड़ा सा पनीर को स्प्रिंकल करेंगे और फिर से इसको हम सौटे कर लेंगे। इसको फिर हम 2 मिनट के लिए ढक देंगे। अब इसको हम चेक करते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये सब सारी ग्रेवी हमारी शिमला मिर्च में एब्जॉर्ब हो चुकी है। ग्रेवी को हम इसके ऊपर पोर करते जाएंगे। सारी ग्रेवी अपने शिमला मिर्च में हम पोर कर देंगे बहुत अच्छे से और थोड़ा सा ऊपर से हम इसमें पनीर स्प्रिंकल कर देंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे। और handful of coriander leaves add कर देंगे इसके अंदर। बस ये डालते ही तो मुंह में पानी आ जाएगा। वाओ, बहुत ही tasty हमारी ये रेसिपी है।
फुल मील है ये आपका, आप इसको ट्राई कर सकते हैं फुल मील के लिए। अब इसको ओनली जस्ट अ सेकेंड हम पकने देंगे, जिससे कि कोरिएंडर लीव्स फ्लेवर इसके अंदर आ जाएगा हमारा। अब इसको चेक करते हैं, जस्ट वाओ। अब देखिए बहुत ही ग्रीन हमारी कलरफुल हमारी वेजिटेबल बन के रेडी है। इसको एक बार सौटे कर लीजिए आप, गैस ऑफ कर देंगे। Our dish is now ready. अब हम इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये आई कैचिंग रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। लीजिए हमारी स्वादिष्ट गर्मा गर्म लजीज stuff Shimla Mirch ग्रेवी के साथ बन के रेडी है। I hope आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई होगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आपके नियर डियर भी ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ का एंजॉय लेते रहें और आपको thank you करते रहें। येस, आपको वो ज़रूर thank you बोलेंगे आप ये रेसिपी अगर उनके साथ शेयर करते हैं तो। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी मेरी कैसी लगी। See you in the next video. Bye, take care.